आज की इस video का टॉपिक है कि What is electrical circuit और Type of electrical circuit क्या होता है। मतलब कुल मिलाकर के बात ये हुई कि जो हमारी Electrical circuit होती है वो क्या होती है और कितने प्रकार की Electrical circuit होती है, आइए जान लेते हैं। या क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है, तो आपको क्या जवाब देना है आइए समझ लेते हैं। यदि आपसे इंटरव्यू में यह क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप केवल इतना बता देंगे तो आपका अच्छा इंप्रेशन हो जाएगा। किसमें, सर्किट क्या होती है, Electrical circuit क्या होती है, यह आप अच्छे से बता देंगे। उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि Type of electrical circuit कितने होते हैं। पूरी video को ध्यानपूर्वक देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा आपका पूरा कॉन्सेप्ट। देखिए, Electrical circuit एक पूरा रास्ता होता है जिसमें करंट चलती है, जिसमें सप्लाई अपने सोर्स से निकलकर वायर के माध्यम से स्विच और प्रतिरोध से होते हुए और अंत में न्यूट्रल वायर पर जाकर अपना रास्ता समाप्त करती है, उसको हम Electrical circuit बोलते हैं। देखिए, जैसे कि यह हमारा बल्ब है, मैंने जैसे आपको बताया Electrical circuit वह रास्ता होता है, ये एक रास्ता है, ये एक रास्ता है। कौन सा रास्ता है? जिसमें हमारा इलेक्ट्रिकल सप्लाई ट्रेवल करेगी, चलेगी। तो रास्ता होता है जिसमें करंट चलती है। ठीक, यहाँ पर जो है हमारी करंट चल रही है, जिसमें सप्लाई, ये सप्लाई यहाँ से निकल करके, सोर्स से निकल कर वायर के माध्यम से, ये हमारे वायर कनेक्टेड हैं, ठीक है, वायर के माध्यम से स्विच और प्रतिरोध से होते हुए, ये हमारा स्विच है और ये हमारा प्रतिरोध है। बल्ब हो जो हमारा होता है वो रेजिस्टेंस होता है और जो स्विच होता है यह एक स्विच है। तो क्या है, वायर के माध्यम से स्विच और प्रतिरोध से होते हुए अंत में न्यूट्रल वायर या नेगेटिव वायर तक जब आकर के अपना रास्ता समाप्त कर देती है तो उसे हम एक सर्किट बोलेंगे। क्या होगा, यहाँ पर इस तरह से हम स्विच को हमने ऑन कर दिया तो ये सर्किट जो हमारी क्लोज हो गई। तो यहाँ से जो सप्लाई निकली वो इसके माध्यम से होती हुई, इस रेजिस्टेंस से, स्विच और रेजिस्टेंस के माध्यम से होती हुई वापस नेगेटिव पे आ जाएगी। तो यही हमारी सर्किट होती है। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया ना कि जब पूरा रास्ता जो हमारी सप्लाई है, करंट है, वो तय करके वापस न्यूट्रल पे आ जाएगा तो उसको हम सर्किट बोलेंगे। अब बात यह आती है कि Type of electrical circuit कितने होते हैं। तो जो हमारे Electrical circuit होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहली होती है हमारी क्लोज सर्किट, ओपन सर्किट और तीसरा होता है हमारा शॉर्ट सर्किट। अब ये तीनों सर्किट का क्या होती हैं, इंटरव्यू में यह भी चीज़ आपसे पूछी जा सकती है कि क्लोज सर्किट क्या होता है बताइए, ओपन सर्किट क्या होता है बताइए, शॉर्ट सर्किट क्या होता है बताइए। देखिए, जो क्लोज सर्किट होती है वो ये जो चीज़ मैंने आपको बताई यह है क्लोज सर्किट है। जब करंट हमारा जो सोर्स है वहां से निकल करके वापस, मतलब स्विच और रेजिस्टेंस के थ्रू होता हुआ वापस नेगेटिव पे आ जाएगा तो उसको हम क्लोज सर्किट बोलेंगे। इसमें यह जो क्लोज पाथ है इसमें कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हेल्दी सर्किट है और पूरा का पूरा जो करंट है वह पूरा का पूरा वापस नेगेटिव पे आ जा रहा है, तो यह हमारा क्लोज सर्किट हो गया। ठीक है, अब बात आती है कि ओपन सर्किट क्या होता है। तो ओपन सर्किट ये होता है कि यही चीज आप इस तरह से कुछ बना दीजिए, ये हमारा ओपन सर्किट हो गया। अब यहां पर देखिए, यहाँ से सोर्स से तो करंट निकल रहा है, लेकिन यह चूंकि स्विच हमारा ओपन है तो इस कारण से यहाँ से आगे सप्लाई जो हमारी पास नहीं हो पा रही है। यहाँ तक तो सप्लाई हमारी आ रही है, लेकिन इसके आगे सप्लाई हमारी पास नहीं हो पा रही है, इसलिए करंट जो है यहीं तक केवल पहुंच पा रहा है। इसके आगे का जो, जो उसका पूरा पाथ है, जो रास्ता है, वह कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, इसलिए यह जो बल्ब है हमारा जलेगा नहीं। यहाँ पर क्या होगा कि जब क्लोज सर्किट होगा तो हमारा बल्ब जल जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या है कि चूंकि सर्किट क्लोज नहीं है इसलिए यहाँ पर बल्ब हमारा नहीं जलेगा। ठीक है, यह हो गई हमारी ओपन सर्किट। अब इसके बाद आती है कि शॉर्ट सर्किट क्या होता है। शॉर्ट सर्किट क्या होता है कि यही चीज आप इस तरह से बना लीजिए। देखिए यहां पर क्या है कि ये आपने इस तरह से कर दिया, ठीक है, यहां से करंट निकला और यहां पर आ रहा है, ठीक, यहां पर इस तरह से घूम करके ये रास्ता पूरा हो रहा है। अब यहां पर क्या हुआ, किसी कारण से तार जो है टूट करके नेगेटिव पर इस तरह से छू गया, मतलब बीच में यह रेजिस्टेंस जो है वह नहीं आ रहा है, किसी प्रकार का कोई रेजिस्टेंस बीच में नहीं आ रहा है, और यह जो तार है वो आ करके टूट करके या किसी कारण से नेगेटिव में सीधे छू गया, तो इसको हम शॉर्ट सर्किट बोलेंगे। मतलब बीच में किसी प्रकार का कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है और हमारी जो करंट है वो फ्लो हो रही है और बीच में किसी प्रकार का रेजिस्टेंस नहीं है और हमारा जो तार है वो नेगेटिव पर आकर के टच हो गया, तो इसको हम शॉर्ट सर्किट बोलेंगे। लेकिन इस कंडीशन में क्या होगा कि heavy amount of current flow होगा और यहाँ पर आग लग सकती है, आग लग जाएगी। ठीक है, यह पूरा का पूरा सिस्टम आपका जल जाएगा। तो ये हो गया हमारा शॉर्ट सर्किट, इसमें किसी प्रकार कोई रेजिस्टेंस नहीं है और जो हमारा पॉजिटिव है या फेस वायर है वो न्यूट्रल से या पॉजिटिव वायर हमारा नेगेटिव से टच हो गया बिना किसी रेजिस्टेंस के, तो ये शॉर्ट सर्किट है। ओपन सर्किट में क्या होता है कि जो सप्लाई है हमने चालू की तो यहाँ पर क्या सोर्स से निकला करंट और जो स्विच है हमारा ओपन है, तो यहाँ पर या एक कंडीशन और भी हो सकती है कि आपने स्विच तो ऑन कर दिया लेकिन यहाँ पर कहीं तार जो है हमारा वो ब्रेक हो गया है, टूट गया है, तो वहाँ पर भी उसको भी हम ओपन सर्किट बोलेंगे। और क्लोज सर्किट तो मैंने आपको बता ही दिया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि सर्किट क्या होता है और सर्किट कितने प्रकार का होता है, क्लोज सर्किट, ओपन सर्किट और शॉर्ट सर्किट। तो अगर video अच्छा लगा हो तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी यह कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज की इस video में बस इतना ही। नमस्कार दोस्तों।